आओ चले देश का ख्याल करें। इस वक्त कोरोना वैक्सीन लगाए जा रहे हैं। 45 वर्ष के ऊपर वालों को वैक्सीन टीकाकरण का मिशन चल रहा है। इस उम्र के दायरे में आने वाले सभी लोग घर से निकलकर ज़रूर से ज़रूर टीकाकरण का लाभ उठाएँ। भारत सरकार को चाहिए कि टीकाकरण को लेकर तेज़ी से देश में टीकाकरण का अभियान और तेज़ी से कार्य करना चाहिए। भारत सरकार स्वास्थ्य मंत्रालय की गाइडलाइन सभी को मानना चाहिए और मुंह में मास्क लगाकर ज़रूर आप चलिए और हाथों को समय समय पर सैनिटाइज करते रहिए और कुछ दूरियां बनाए रखना ज़रूरी है।
हद है, बस हिंदुस्तान की है पर मैसेज फारसी में लिखा है, कैसे समझेंगे लोग?
फारसी में नहीं, हिंदी में लिखा है।
आपको समझ आ रहा है?
बिल्कुल समझ आ रहा है। कोरोना से जंग अभी जारी है, मास्क ठीक से पहनना सबकी।
जिम्मेदारी है।
मास्क सही से पहने और दूसरों को भी सिखाएं। यहाँ क्लिक करके ये शपथ लें और पहनो सही साथी बने।
नमस्कार, मैं हूं लालचंद सोनी। aajsubahtimes में आप सभी का स्वागत है। कोरोना से डरे नहीं, सावधानी बरतें। और जैसा कि आप जानते हैं कि कोरोना का गाइडलाइन स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार आप चलिए। कोरोना का समस्या बढ़ते हुए लोग अब ज़्यादा से ज़्यादा स्वास्थ्य की चिंता करने लगे हैं। और वहीं आपको बताना चाहता हूं, कोरोना जिस तरह से बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है, मानव के लिए संकट बनती जा रही है। कोरोना के आर्थिक स्थिति भी जिस तरह से लोगों में घर की स्थिति खराब होती दिख रही है और लोगों को चिंता सताने लगा है। वहीं पर भारत सरकार को विशेष नज़र मजदूर, गरीब और जो किराए पर रह रहे हैं उनका भी विशेष ध्यान रखने की ज़रूरत है। कोरोना से अब सरकार पिछले वर्ष की भांति इस वर्ष भारत के अनेक राज्य अपने अपने अनुसार लॉकडाउन भी लगा चुके हैं। जैसे कि नाइट में 10 बजे रात से लेकर सुबह 5 बजे तक का लॉकडाउन लगातार भारत के अनेक राज्यों में चल रहा है। वहीं पर आपको बता दूं कि महाराष्ट्र में यह भी देखा जा रहा है कि अब जो है रात दिन वहां जो है लॉकडाउन लगाने की विचार विमर्श चल रही है। और आपको बता दूं कि दिल्ली में 10 बजे से लेकर और सुबह 5 बजे तक का नाइट जो है लगातार जो है 3-4 दिन से यह चल रहा है। और बाज़ार में और जो है शादी विवाह में ज़्यादा मात्रा में आप इकट्ठा नहीं हो सकते हैं और मार्केट जो है 10 बजे से पहले पहले जो भी है वह बंद करना पड़ता है और लॉकडाउन जो है जिस तरह से देखी जा रही है। राज्यों के अपने अपने राज्यों के नागरिकों की चिंता करते हुए अन्य राज्य की सरकारें स्वास्थ्य मंत्रालय से गाइडलाइन लेते हुए भारत सरकार एवं राज्यों की सरकार अब कोरोना वैक्सीन की गति और तेज़ी से कार्य करना चाहिए। जैसा कि आप जानते हैं कि अब जो है यह मिशन 45 वर्ष से ऊपर के लोगों को चलाया जा रहा है। अब सभी से विनती है कि आप सभी लोग जो भी इस दायरे में आते हैं वह कोरोना वैक्सीन ज़रूर से ज़रूर लगवाएं। हॉस्पिटल में जाकर आप इसका ज़रूर से ज़रूर अपना ख्याल रखें, परिवार और देश का ख्याल ज़रूर रखें। लॉकडाउन का समय तो चल रहा है और आप इस समय अपने स्वास्थ्य लाभ के लिए ज़रूर से ज़रूर आप कोरोना वैक्सीन लगवाएं। आप इधर उधर ना जाएं, आप कहीं रिश्तेदारी न जाएं जब तक आप कोरोना वैक्सीन न लगवा लें, आप कामकाज भी करने न जाएं, ऐसा हमारा मानना है। और आपको बताना चाहता हूं कि भारत सरकार से अपील करता हूं कि जिस तरह से जो है कहीं-कहीं देखा जा रहा है कि कोरोना वैक्सीन जो है कुछ दिन के लिए रह गया है, तो वहाँ पर पूर्ति के लिए जल्द से जल्द तेज़ी के साथ उस राज्य में पहुँचाया जाए ताकि हमारे देश की स्वास्थ्य लाभ और मिल सके। और आपको बता दूं कि यह यदि इस, इस तरह से मिशन चलता है तो घर-घर में लोगों को वैक्सीन लगवाने की कार्यक्रम करना चाहिए। इससे काफ़ी मजबूती मिलेगी और सभी लोग हॉस्पिटल जाने से और भीड़ भाड़ होने से बचेंगे और अपने एरिया में जो है वैक्सीन अपने जो है घर के पास में ही लगवा लेंगे। इस तरह की योजना यदि हो तो भारत सरकार को ज़रूर से ज़रूर सोचनी चाहिए और यह प्रयास ही सबसे बड़ा पहलू है। और कोरोना का कहर पिछले साल से तुलना में जिस तरह से बढ़ता जा रहा है, लोगों को बताना चाहता हूं कि चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आप मुंह में मास्क लगाए रखें। 90 से और 100 परसेंट तक का या जो है सक्सेसफुल है कि वैज्ञानिक ने दावा कर दिया है कि मुंह में मास्क लगाने से काफ़ी लोग बचाव हो सकता है और मुंह में मास्क लगाने से और हाथों को सैनिटाइज करने से और जो है दूरी बनाए रखने से बहुत सारी कार्यक्रम देखी जा सकती है। इस समय वैक्सीन आप सभी लोग 45 वर्ष के ऊपर के हो गए हैं तो ज़रूर से ज़रूर आप इसका लाभ लें और फिर आपसे किसी मुद्दे के साथ मिलते हैं। आप नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक करें और आइकॉन को ज़रूर दबाएं ताकि आने वाले वीडियो को आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। धन्यवाद।